Welcome to eight standard student. આજે આપણે ગુજરાતીના સેશનમાં બધાનું હું સ્વાગત કરું છું. આજે આપણે ગુજરાતીના ચેપ્ટર નંબર થર્ટીન sagarkaantha no pravash વિશે માહિતી મેળવશું અને તેને સમજવાનો પ્રયાસ કરીશું. sagarkaantha no pravash શ્રી રઘુવીર ચૌધરી દ્વારા લખેલ લખાયેલ એક સ્ટોરી છે. રઘુવીર ચૌધરી જે તેમનું પૂરું નામ રઘુવીર દલસિંહ ચૌધરી હતું. રઘુવીર દલસિંહ ચૌધરીનો જન્મ ગાંધીનગર જિલ્લાના બાપુપુરા ગામે થયો છે. રઘુવીર ચૌધરીનો જન્મ પાંચ ડિસેમ્બર ઓગણીસો આડત્રીસના રોજ થયો હતો. કોલેજ કક્ષાએ વર્ષો સુધી અધ્યયન અધ્યાપન કાર્ય તેમણે કર્યું છે. તેઓ આપણા જાણીતા નવલકથાકાર અને નાટ્યકાર છે. કવિતા, ટૂંકી વાર્તા, વિવેચન, નિબંધ વગેરે ક્ષેત્રે યશસ્વી પ્રદાન કર્યું છે. ઉપરવાસ કથાત્રયી તેમની પુરસ્કૃત થયેલી નવલકથા છે. ઝૂલતા મિનારા નાટક સંગ્રહ અને સહરાની ભવ્યતા નિબંધ સંગ્રહ પણ તેમણે પ્રસિદ્ધ કર્યા છે. તેઓ કલાનો કસબ જાળવી મૂલ્યનિષ્ઠ સાહિત્ય સર્જન કરે છે. તો વિદ્યાર્થી મિત્રો, અહીંયા શું સમજાવવાનો પ્રયાસ કર્યો છે કે જે ચેપ્ટર છે આપણો sagarkaantha no pravash, તેમના લેખક છે રઘુવીર ચૌધરી. તેમનો જન્મ બાર ડિસેમ્બર ઓગણીસો આડત્રીસના રોજ થયો હતો. તેમનું આખું નામ રઘુવીર દલસિંહ ચૌધરી હતું અને તેમનો જન્મ ગાંધીનગર જિલ્લાના બાપુપુરા ગામે થયો હતો. ઉનકા જન્મ જો હૈ ગાંધીનગર જિલ્લે કે બાપુપુર ગાંવ में हुआ था. કોલેજ કક્ષાએ વર્ષો સુધી અધ્યયન અધ્યાપન કાર્ય કર્યું છે और उन्होंने कॉलेज के समय में उन्होंने बरसों तक अपना जो कार्य है अध्ययन और अध्यापन का, अध्ययन का मतलब होता है किसी चीज़ को ग्रहण करना और अध्यापन का मतलब होता है विद्या प्रदान करना। तो उन्होंने ये सारी चीज़ें कॉलेज टाइम में उन्होंने की। તેઓ આપણા જાણીતા નવલકથાકાર અને નાટ્યકાર છે और वो हमारे गुजराती के जाने माने नवलकथाकार अर्थात उपन्यासकार और नाटककार हैं। કવિતા, ટૂંકી વાર્તા, વિવેચન, નિબંધ વગેરે ક્ષેત્રે યશસ્વી પ્રદાન કર્યું છે. उन्होंने कविता के क्षेत्र में और शॉर्ट स्टोरी के क्षेत्र में, विवेचन के क्षेत्र में, निबंध के क्षेत्र में उन्होंने बहुत सारा अपना योगदान दिया है और बहुत सारा उन्हें नाम भी किया है। ઉપરવાસ કથાત્રયી, ઉપરવાસ કથાત્રયી उनकी जो पुरस्कृत हुई मतलब सम्मानित की हुई एक उपन्यास कथा है। ઝૂલતા મિનારા નાટક સંગ્રહ અને સહરાની ભવ્યતા, झूलता मीनारा नाटक संग्रह और सहरानी भव्यता ये निबंध संग्रह उन्हों, उन्होंने बहुत प्रसिद्ध किया है। તેઓ કલાનો કસબ જાળવી મૂલ્યનિષ્ઠ સાહિત્યનું સર્જન કરે છે. उन्होंने कला के इस, अ, कला के इस भव्यता को उन्होंने संभाल कर रखा है और उसके मूल्य को, मूल्य को साहित्य में उसकी सर्जन, उसका सर्जन किया है।
ગુજરાતના દરિયાકાંઠે આવેલા જાણીતા સ્થળો गुजरात के दरिया किनारे मतलब समुद्री किनारे में आए हुए बहुत सारे ऐसी जगह हैं जैसे कि जो बहुत पॉपुलर है, जैसे कि माधवपुर, द्वारका, सोमनाथ, दीव, દાંડી, માંડવી જે જેવા સ્થળોનું રસપ્રદ શૈલીમાં વર્ણન કરવામાં આવ્યું છે। प्रस्तुत जो पाठ है उसमें भारत के अपने गुजरात के दरिया किनारे अर्थात कि समुद्री किनारों के पास आए हुए पॉपुलर जो स्थल है उनमें माधवपुर, द्वारका, सोमनाथ, दीव, दांडी, मांडवी जैसे बहुत सारे जो जगह हैं उनका बहुत इंटरेस्टिंग शैली में यहाँ पर वर्णन किया गया है। પ્રસ્તુત એકમ દ્વારા આપણને ગુજરાતના દરિયાકાંઠાની जो प्रस्तुत इकाई यहाँ पर जो पार्ट दिया गया है उसमें गुजरात के समुद्री किनारे की विशेषताओं का हमें परिचय मिलता है और साथ ही साथ પ્રવાસના આયોજન બાબતે પણ ખ્યાલ આવે છે। और अगर हमें कहीं ट्रैवलिंग करना है, कहीं प्रवास करना है, कहीं घूमने जाना है, पर्यटन का अगर आप सोच रहे हैं, प्रवास के लिए जाने के लिए सोच रहे हैं, तो आपको उसकी प्लानिंग करने के लिए भी आपको बहुत सारी बातों का यहाँ पर पता चलेगा। तो और उसकी उन सारी बातों का भी हमें ख्याल आता है। हाँ, तो ऑल स्टूडेंट्स यहाँ पर ध्यान देंगे सभी कि यहाँ पर जो sagarkaantha का pravash है, यहाँ पर एक स्टोरी क्लासरूम के एक वातावरण से यहाँ की स्टोरी स्टार्ट होती है और इस स्टोरी में शिक्षक और स्टूडेंट्स के द्वारा वार्तालाप होता है और इसका जो केंद्र बिंदु है अर्थात इसका जो पॉइंट ऑफ है मेन, वो ये है कि कहाँ जाएं हम लोग प्रवास के लिए, टूर पर कहाँ जाएं, पिकनिक के लिए कहाँ पर जाएं। तो ये सारी वार्तालाप जो है इस चैप्टर में बताया गया है और इस, यहाँ के बहुत सारे समुद्री किनारों और उनके स्थलों के बारे में जानकारी दी गई है। और इस तरह से इस पाठ में हमें समुद्री किनारे और उसके आसपास के प्रदेशों के बारे में हमें पता चलता है। तो चलो अब हम इसे पढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। વર્ગ શિક્ષક સોમનાથે પ્રવાસનું સ્થળ નક્કી કરવા ત્રણ વિદ્યાર્થીઓની સમિતિ નિમી હતી। वर्ग शिक्षक जो थे, अर्थात आपकी उसके इस चैप्टर में जो क्लास टीचर है उनका नाम सोमनाथ रहता है और सोमनाथ जो है पिकनिक के लिए जाने के लिए एक, एक जगह जो है फिक्स करने के लिए उन्होंने तीन स्टूडेंट्स की एक कमेटी बनाई होती है, अर्थात एक टुकड़ी बनाई होती है, एक ग्रुप बनाया होता है जिसमें तीन स्टूडेंट होते हैं और वो तीन स्टूडेंट में पहली रहती है रेवती, दूसरी है वरुण, दूसरा वरुण और तीसरा है सिंधु। ये तीन स्टूडेंट जो रहते हैं इन दो, इन तीनों के द्वारा जो शिक्षक हैं सोमनाथ, उन्होंने एक कमेटी, एक टुकड़ी बनाई, ग्रुप बनाया रहता है और वो लोग उसके विषय में चर्चा करते हैं। ઘંટ વાગતા ચર્ચા અટકી, अर्थात जैसे ही बेल बजा वैसे ही जो उनका वार्तालाप था वो रुक गया, अटक गया। સોમનાથે પ્રવેશ કરવાની સાથે પાટિયા પર નજર કરી। सोमनाथ जो थे, जो शिक्षक थे उनके क्लास टीचर, वो जैसे ही क्लास में एंटर करते हैं वह बोर्ड को देखते हैं, बोर्ड पे उनकी नज़र जाती है। એ ભૂગોળના શિક્ષક હતા। जो सोमनाथ थे वो किसके शिक्षक थे, वो भूगोल जियोग्राफी के टीचर थे और वो प्राकृतिक चीज़ों से बहुत ज़्यादा जुड़े थे और इसके लिए कुदरत के विषय વિશેની કવિતાના ચાહક હતા और प्रकृति से जुड़ी हुई चीज़ों और कविताओं के वो बहुत बड़े चाहक थे। પાટિયા પર લખાયેલી પંક્તિઓ વાંચી રાજી થયા और जो बोर्ड पर लिखी हुई पंक्तियाँ थी उनको पढ़कर वो बहुत खुश हुए। વિદ્યાર્થીઓ સામે ફરીને બોલ્યા और सारे स्टूडेंट्स के सामने घूम कर वो बोले, રેલાઈ આવતી છોને બધી ખારાશ પૃથ્વીની, સિંધુના ઉરમાંથી તો ઉઠશે અમી વાદળી। उन्होंने कहा कि जो लहराती हुई सभी किनारों, पृथ्वी की सारी जो खाराश है वो सभी किनारों से लहरा कर आती है, क्योंकि जो सिंधु है वो नदी जो है वो कैसे ही है और सिंधु जो उनका स्टूडेंट है उसके हृदय में से, उर अर्थात हृदय में से हमेशा उदारता कृपा जो है बरसती रहे, ऐसी उसको शुभकामनाएं देते हैं। આ પહેલાંના તાસમાં, इसके पहले के जो क्लास पीरियड था उसमें ગુજરાતીના શિક્ષકે આ મુક્તક લખ્યું છે। गुजराती के एक शिक्षक ने यह ये जो पंक्ति दी गई है इसे मुक्तक कहा जाता है। जब आप हिंदी और गुजराती के साहित्य का ज्ञान प्राप्त करोगे तो आपको अलग अलग तरीके के दोहे, मुक्तक और हाइकू के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। तो ये जो है एक काव्य प्रकार है जिसे मुक्तक कहा जाता है। वो मुक्तक उनके गुजराती के टीचर ने सिंधु के जन्मदिन के उपलक्ष्य में उसके शुभकामना देते हुए लिखा है और इस वजह से शिक्षक ने भी ऐसा माना कि गुजराती के शिक्षक ने ये लिखा होगा। ऐसा सोचकर એમ માનીને સોમનાથ ભૂસવા ગયા और इस तरह से वो ये सोचकर जो सोमनाथ उनके क्लास टीचर थे वो उसको बोर्ड से रफ करने के लिए गए। तभी जब वो बोर्ड पे रफ करने के लिए जा रहे थे ત્યાં રેવતીએ વિનંતી કરી। तभी उनकी क्लास स्टूडेंट्स जो थी रेवती, उसने रिक्वेस्ट किया, રહેવા દો સાહેબ, એ સુભાષિત જન્મદિવસની શુભેચ્છા છે। तो उसने कहा कि सर आप रहने दीजिए इसे रफ करने के लिए, ये सुभाषित जो है अर्थात ये जो शुभकामनाएं है वो उसके जन्मदिन की शुभकामना है। जो मुक्तक लिखा गया है वो टीचर के द्वारा लिखा गया है और सिंधु का आज बर्थडे है, इसके लिए उसके जन्मदिन के उपलक्ष्य में यह शुभेच्छा मनोकाम मनोकामना जो है यहाँ पर लिखी गई है, विश लिखी गई है, तो आप इसे रफ मत कीजिए। સોમનાથે એમની ડાયરી ખોલી પોતાના વર્ગના દરેક વિદ્યાર્થીને એના જન્મદિવસે એ શુભેચ્છા આપતા। जो सोमनाथ शिक्षक थे उन्होंने अपनी डायरी खोली और वो हर स्टूडेंट को, अपने क्लास के हर स्टूडेंट को वो उसके जन्मदिन के उपलक्ष्य में वो ब्लेसिंग देते थे, विश करते थे। આજે પોતે કેમ ચૂકી ગયા? तो आज वो पता नहीं क्यों भूल गए। આજે તો વર્ગના પ્રતિનિધિ સિંધુનો જ જન્મદિવસ છે और आज तो उनके जो क्लास के सबसे मेन स्टूडेंट अर्थात प्रतिनिधि जो मेंबर है क्लास का, उसका सिंधु का जन्मदिन है। સિંધુને શુભેચ્છા આપી। तभी उन्हें पता चला कि आज सिंधु का बर्थडे है, तो उन्होंने सिंधु को जो है अपनी ब्लेसिंग दी।
जब सिंधु को सोमनाथ शिक्षक ने अपनी ब्लेसिंग दी, उसको जन्मदिन की शुभेच्छा दी, तो उसने પગે લાગીને ઊભો રહ્યો और वो उनके चरण स्पर्श करके खड़ा रहा। રેવતી સિંધુની પાટલી પરથી મીઠાઈનું પડીકું લઈ આવી और रेवती जो थी वो सिंधु की बेंच पर से मिठाई का पડીકા जो है मिठाई का डिब्बा उठा के ले आई। સોમનાથે પહેલો ટુકડો લીધો। सोमनाथ ने पहला एक पीस लिया। અરે વાહ, છે સુખડી પણ મોહનથાળ જેવી પોચી। और उन्होंने मिठाई का बखान करते हुए कहा कि अरे सुखड़ी है लेकिन एकदम मोहनथाળ की तरह एकदम नर्म है, પોચી अर्थात नरम है। રેવતી વિદ્યાર્થીઓને મીઠાઈ વેચતી હતી। रेवती जो है सारे स्टूडेंट्स को मिठाई बांट रही थी। એની સાથે પ્રવાસના સ્થળ અંગે સમિતિનો અભિપ્રાય સિંધુએ જાહેર કર્યો। जब रेवती सबको मिठाई दे रही थी तभी सिंधु के द्वारा सिंधु ने प्रवास के स्थलों को के लिए जो ग्रुप सर ने बनाया था उसने अपना मंतव्य सबके सामने रखा अर्थात सबको बात बताई। और उन उस तीनों ने रेवती, सिंधु और एक और स्टूडेंट है जिन्होंने तीनों वरुण, रेवती, सिंधु और वरुण तीनों ने मिलकर जो ग्रुप तैयार किया था उसके लिए उन्होंने क्या किया, एक स्थल फिक्स किया। तीन स्थल उन लोगों ने फिक्स किए और वो टीचर के सामने उन्होंने रखे, जिसमें पहला स्थल था કચ્છનું માંડવી, दूसरा स्थल था સૌરાષ્ટ્રનું માધવપુર और तीसरा स्थल था દક્ષિણ ગુજરાતનું તીથલ। આ ત્રણમાંથી સાહેબ નક્કી કરે તે। तब सिंधु ने ये अपना प्र, अपना अपनी प्रस्तुति टीचर के सामने रखी और कहा कि सर कच्छ के मांडवी चलो, सौराष्ट्र के माधवपुर चलो या दक्षिण गुजरात के तीथल, इन तीनों में से आप जो फिक्स करेंगे उस प्लेस पर हम लोग चलेंगे। શાબાશ, તમે દરિયા કિનારાના સ્થળ પસંદ કર્યા એ મને ગમ્યું। तो टीचर ने कहा कि शाबाश, वेल डन, तुम लोगों ने समुद्री किनारे के स्थलों को पसंद किया, ये मुझे अच्छा लगा। છેલ્લે આપણે આબુ અંબાજી ગયા હતા। लास्ट टाइम हम आबू अंबाजी गए थे। રસ્તામાં મેં તમને એક લેખ વાંચી સંભળાવ્યો હતો और रास्ते में मैंने तुम लोगों को एक लेखन जो है पढ़कर सुनाया था। પુણ્યના પર્વત જેવા રવિશંકર મહારાજ, अर्थात पुण्य के पर्वत के समान रविशंकर महाराज એના લેખક હતા। और उसके लेखक कौन थे? जो लेख मैंने तुम लोगों को सुनाया था वो पुण्य के पर्वत के समान कौन थे उसके लेखक? रविशंकर महाराज, जिनका हम पहले भी लास्ट सेम में हम उनके बारे में पढ़ चुके हैं, रविशंकर महाराज जी के बारे में, उन्हीं का उल्लेख यहाँ पर उनके टीचर ने किया है। तो तभी लेखक कौन थे? रवि પુણ્યના પર્વત જેવા रविशंकर महाराज, इस कहानी के लेखक कौन थे? तो तुरंत ही जवाब दिया स्वामी आनंद। सिंधु ने इसका जवाब दिया कि उसके लेखक कौन थे? स्वामी आनंद।
પર્વતની ઊંચાઈ જોનારે સમુદ્રના ઊંડાણ વિશે પણ જાણવું જોઈએ. तो टीचर ने कहा कि जो इंसान पर्वत की ऊंचाई को देख सकता है उसको समुद्र की गहराई को भी जानना चाहिए। ગોળમેજી પરિષદમાં ભાગ લેવા ગાંધીજી ઇંગ્લેન્ડ જઈ રહ્યા હતા. गोलमेजी परिषद में समिति में भाग लेने के लिए गांधी जी इंग्लैंड जा रहे थे। ઝવેરચંદ મેઘાણીએ ખાતરી હતી। ઝવેરચંદ मेघाणी हमारे राष्ट्रीय कवि जो रह चुके हैं गुजराती के, उन्होंने ઝવેરચંદ मेघाणी को इस बात का पता था कि બાપુ અપમાન વેઠી લેવાની ઉદારતા ધરાવે છે। बापू जो है, गांधी जी जो है अपमान सहन करने, વેઠી मतलब सहन करके भी अपनी उदारता को बनाए रखते हैं, छोड़ते नहीं हैं। તેથી એમણે ગાયેલું और इसीलिए झवेरचंद मेघाणी ने एक गीत गाया था, સાગર પીનારા અંજલિ નવ ઢોળજો બાપુ, सागर પીનારા અંજલિ નવ ઢોળજો બાપુ, अर्थात सागर को भी पी जाए और फिर भी उनके अंदर से उदारता कम न हो, उदारता की अंजलि जो है बहती रहे। ગાંધીજી દરિયાવ દિલ હતા और क्योंकि गांधी जी जो थे बड़े दिल वाले थे, जो हमेशा उदार दिल रखते थे। दरिया दिल का मतलब होता है उदार दिल वाला। એમણે કદી કોઈને શાપ ન આપ્યો। उन्होंने कभी भी किसी को कोई गंदी बात नहीं कही, किसी को कोई श्राप नहीं दिया। આશીર્વાદ આપ્યા, हमेशा सभी को उन्होंने आशीर्वाद ही दिया। એમના હૃદયમાંથી અમી વાદળી ઉઠી और उनके हृदय में से हमेशा कृपा बरसती रहती थी। वे लोगों की हमेशा मदद करते रहते थे। સાહેબ પ્રવાસનું સ્થળ નક્કી કરવાનું ભૂલી ગયા લાગે છે। તભી રેવતીએ વરુણ સામે જોઈને સોમનાથ સાંભળે એ રીતે કહ્યું। रेवती ने वरुण के सामने देखकर सोमनाथ शिक्षक सुने इस तरह से उसने कहा कि लगता है कि सर जो है हमारे पिकनिक का जो स्थल है, प्रवास का जो स्थल है, वो फिक्स करना भूल गए हैं। तभी सर ने ये बात सुनी और સોમનાથે તુર તુરંત પીઠ ફેરવી और तुरंत ही उन्होंने बच्चों की तरफ, स्टूडेंट्स की तरफ देखा और મુક્તક ભૂસ્યા વિના પાટિયા પરની બાકીની જગ્યાએ પશ્ચિમ ભારતનો નકશો દોરીને દરિયા કિનારાના સ્થળોના નામ લખવા માંડ્યા। और जैसे ही रेवती ने कहा कि लगता है कि टीचर जो है हमारा प्रवास का स्थल करना भूल फिक्स करना भूल गए, तभी उन्होंने पीछे पीठ फेरी और जो मुक्तक बोर्ड पे लिखा हुआ था उसको मिटाए बिना जो बोर्ड पे जो एक्स्ट्रा जगह बची हुई थी उस जगह पर उन्होंने पश्चिम भारत का एक नक्शा बनाया और દરિયા કિનારેના સ્થળોના નામ લખવા માંડ્યા। और समुद्री किनारों के जो स्थल थे, जो घूमने लायक स्थल हैं, देखने लायक स्थल है, उनके नाम लिखना शुरू कर दिया। છેક ઉપરના કોટેશ્વર નારાયણ સરોવરથી શરૂઆત કરી और एकदम ऊपर से उन्होंने स्टार्ट किया, जिसमें कोटेश्वर महादेव, नारायण सरोवर से उन्होंने स्टार्टिंग की, शुरुआत की। तब फिर उन्होंने માંડવીના નામ સામે વહાણ ચિતર્યું और उन्होंने मांडवी जो जगह है उसके नाम के सामने उन्होंने बड़ा सा शिप बनाया। પછી દ્વારિકા બેટ દ્વારિકા લખ્યું और उसके बाद द्वारिका और बेट द्वारिका ऐसा उन्होंने लिखा। બોલો હવે શું લખું? और फिर बच्चों से उन्होंने पूछा, सारे स्टूडेंट से उन्होंने पूछा कि अब बताओ अब मैं क्या लिखूं? માધવપુર છેલ્લી પાટલી પર બેઠેલા વિદ્યાર્થીએ કહ્યું। माधवपुर ऐसा कहा जिस एक स्टूडेंट जो लास्ट बेंच पे बैठा हुआ था उसने कहा कि माधवपुर लिखिए, મેં માધવપુર જોયું છે, अर्थात मैंने माधवपुर देखा है। એના વિશેનો લેખ પણ લાવ્યો છું, લો વાંચો। मैंने माधवपुर देखा है और उसके विषय में मैं कुछ लिख कर भी लाया हूँ, लो आप पढ़िए इसे। વિદ્યાર્થીઓને સોમનાથ પ્રોત્સાહન આપે છે। और इस तरह से सारे स्टूडेंट्स को जो है सर जो है क्या करते हैं, उनको इंस्पायर करते हैं बोलने के लिए। એ બને એટલું જાતે ભણે તો વધુ સારું એવું તે માને છે। और सोमनाथ जो शिक्षक थे उनके, वो ऐसा चाहते थे कि जितना हो सके विद्यार्थी अपने आप से ज़्यादा कोशिश करे किसी चीज़ को जानने के लिए, तो उन्हें बहुत अच्छा लगता था। તેથી લેખ વાંચવા લાગ્યા। और इसी तरह से उसने जो लेख लाया था वो लेख वो पढ़ने लगे। उसमें लिखा था, માધવપુર સૌરાષ્ટ્રના sagarkaanthaનું વૃંદાવન છે। माधवपुर जो है सौराष्ट्र के सागर किनारे का वृंदावन है। અહીં સદીએ સદીએ મહાન સંતો આવ્યા છે। यहाँ पर सदी सदियों सदियों मतलब हर साल हर साल हर सौ सालों पे अनेक महान संत यहाँ पर आए हैं। અહીં સદીઓ જૂના ઝાડ છે। यहाँ पर सालों पुराने जो है सौ साल पुराने झाड़ हैं, वृक्ष हैं, जिस जिन झाड़ों में आंवली, रायण, नारियली बेशुमार છે। और उन वृक्षों में आम, इमली का झाड़, रायण का झाड़ और नारियल के झाड़ जो है बहुत अधिक मात्रा में, बेशुमार का मतलब बहुत अधिक मात्रा में। પપૈયા છે और पपीते के भी बहुत सारे झाड़ हैं। અહીંના પોપટ પણ પપૈયા જેવા તાજા માજા છે। और यहाँ के जो पोपट हैं, यहाँ के जो तोते हैं, वो भी पपैया की तरह बहुत ताजगी से भरे हुए हैं, मोटे और हट्टे कट्टे हैं। અહીં રૂકમણી શ્રી કૃષ્ણના લગ્ન દર વર્ષે ઉજવાય છે। यहाँ पर रुक्मणी और श्री कृष्ण की शादी जो है हर साल जो है मनाई जाती है, सेलिब्रेट की जाती है। ભવનાથ અને તરણેતરની જેમ અહીંનો મેળો જાણીતો છે। भवनाथ महादेव और तरणेतर जैसे मेले यहाँ पे भी बहुत मशहूर हैं। અહીં ભાદર, ઓજત અને મંદવંતી મદવંતી નદીઓ સમુદ્રને મળે છે। यहाँ पर तीन नदियों का नाम दिए गए हैं जिसमें भादर, ओजत और मदवंती नदियाँ जो है समुद्र से मिल जाती हैं। આખા ઘેડ વિસ્તારને હરિયાળો અને ફળદ્રુપ રાખે છે। और जो पूरा विस्तार है यहाँ का दरिया किनारे का घेड़ विस्तार जो है वो पूरे विस्तार को जो है यहाँ समुद्र की वजह से पूरी हरियाली और उपजाऊ ज़मीन यहाँ पर रहती है। અહીંનો દરિયા કિનારો વિશાળ અને ઉજળો છે। यहाँ का जो समुद्री किनारा है बहुत विशाल और साफ सुथरा है, प्रकाशित है। ઘણા પ્રવાસીઓ ચોરવાડ કરતા માધવપુરના દરિયા કિનારાને વધુ પસંદ કરે છે. यहाँ के जो बहुत सारे प्रवासी हैं, जो ट्रैवलर्स आते हैं, वो चोरवाड़ के करता मतलब उसकी अपेक्षा माधवपुर के समुद्री किनारे को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। ત્યાંના સૂર્યોદય અને સૂર્યાસ્ત જોઈ મુગ્ધ થઈ જવાય છે। यहाँ वहाँ के जो सूर्योदय, सूर्य उगने का जो समय है, सूर्य उदय के जो सिचुएशन है और सूर्यास्त, सूर्य अस्त होने का जो समय है, वो देखकर बहुत मोहित हो जाते हैं। તો ચાલો માધવપુર, રેવતી બોલી। तभी रेवती ने कहा कि चलो अब सब माधवपुर चलते हैं। इसके बाद સોમનાથે રેવતી બલરામના પૌરાણિક પાત્રોનો પરિચય આપી આગળ વધવાનું પસંદ કર્યું। इसके बाद जो शिक्षक होते हैं वो रेवती को बलराम और उनके पौराणिक अन्य पात्रों के बारे में परिचय देते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। સોમનાથ लिखते हैं, સોમનાથ લખ્યું, मतलब सोमनाथ के बारे में उन्होंने लिखा। સાહેબ પોતાનું નામ લખવાની ઉતાવળમાં સુદામા અને ગાંધીજીના વતનને ભૂલી ગયા। जैसे उन्होंने अपना नाम लिखा, अर्थात अपना नाम उन्होंने इसलिए लिखा कि सोमनाथ भी एक तीर्थ धाम है। तब जब उन्होंने अपना नाम लिखा तभी सिंधु ने कहा વિનય વિવેક જાળવીને, अर्थात पोलाइटली उसने बात की और कहा कि સાહેબ પોતાનું નામ લખવાની ઉતાવળમાં સુદામા અને ગાંધીજીના વતનને ભૂલી ગયા। सर आप अपना नाम लिखने की जल्दबाजी में आपने सुदामा और गांधी जी के वतन को ही भूल भुला दिया, ऐसा सिंधु ने कहा। અરે હા, દ્વારકા અને માધવપુર વચ્ચે પોરબંદર ખરું। तभी शिक्षक ने कहा कि हाँ, द्वारका और माधवपुर के बीच में पोरबंदर भी आता है। રાષ્ટ્રપિતાના જન્મ સ્થળને કેમ ભૂલાય? हाँ, सही बात है कि राष्ट्रपिता का जो जन्म स्थान है उसे हम कैसे भूल सकते हैं। અને ત્યાંનો દરિયો પણ મુંબઈના ચોપાટી વિસ્તારને ભૂલાવી દે એવો છે। और वहाँ का जो समुद्र है वह मुंबई की चौपाटी को भी भुला दे ऐसा है। તો સોમનાથનું પ્રભાસ ક્ષેત્ર મનુષ્યના પુરાતનનું નિવાસનું કેન્દ્ર છે। और सोमनाथ का जो क्षेत्र है वह मनुष्य के पुरातन अर्थात पुराने जो निवास केंद्र है उसके जैसा है। આ વિસ્તારમાંથી મનુષ્યની પ્રાચીનમાં પ્રાચીન ખોપડી મળી છે। और इन्हीं क्षेत्रों से मनुष्य के प्राचीन अर्थात पौराणिक पुरानी चीज़ें जो है, प्राचीन से प्राचीन, जो एकदम प्राचीन थी, जो पहले मिली हुई थी, ऐसी बहुत सारी खोपड़ियाँ वहाँ से मिली हुई हैं। मतलब वहाँ पे बहुत सारे ऐसे अवशेष मिले हुए हैं। અહીંનું મંદિર અનેક વાર તૂટ્યું। और कहा जाता है कि यहाँ का जो मंदिर है वो बहुत बार टूटा है, પણ ભક્તોની શ્રદ્ધા વધતી રહી। लेकिन फिर भी इतनी बार टूटने के बावजूद भी भक्तों की जो श्रद्धा है वो अभी भी बनी हुई है। ત્યારે જ અત્યારે જ ભવ્ય મંદિર આખા દેશના યાત્રીઓને ખેંચી લાવે છે। और इसीलिए ये जो भव्य मंदिर है ये पूरे देश के सारे यात्रु यात्रियों को अपनी तरफ खींचता है।
એ સાતમું છે और ये जो मंदिर बना है इस बार वो सातवीं बार बना हुआ मंदिर है। દ્વારકાનું ત્રિલોક સુંદર જગ મંદિર પણ સમુદ્ર કિનારાની શોભા છે। द्वारका जो त्रिलोक सुंदर मंदिर है, द्वारका का जो त्रिलोक सुंदर मंदिर है, वो जगत मंदिर है, वो समुद्र किनारे की सबसे बड़ी शोभा है। સર, તમે એકવાર સાત દ્વારકાની વાત કરતા હતા। तभी एक स्टूडेंट ने कहा कि सर, आप एक बार द्वारका के सात द्वारका की बात कर रहे थे। जब स्टूडेंट्स के द्वारा सात द्वारका की बात की गई तो सर ने कहा, हाँ, એ માટે આપણે પાંચ હજાર વર્ષના ઇતિહાસમાં દાખલ થવું પડે। तो हाँ, उसके लिए हमें पाँच हज़ार वर्ष की हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। વિદ્વાનો કહે છે કે અત્યારનું મંદિર સાતમી વાર બંધાયેલું છે। ऐसा विद्वानों का कहना है कि जो अभी का द्वारका का जो मंदिर है वो सातवीं बार बना हुआ है। તો કેટલાક સંશોધકો, तो कुछ जो संशोधक हैं वो कहते हैं कि જુદા જુદા સ્થળોને દ્વારકા તરીકે ઓળખાવે છે और कुछ संशोधक जो है अलग अलग स्थानों को द्वारका के रूप में पहचानते हैं। દ્વારકા એટલે ભારતમાં સમુદ્ર માર્ગે પ્રવેશવાનું દ્વાર। तो द्वारका अर्थात भारत के समुद्री मार्ग में से प्रवेश करने का दरवाज़ा, द्वार अर्थात गेट वे ऑफ इंडिया, मतलब इंडिया में एंटर करने का गेट। એમ તો દીવ દ્વારા પણ વિદેશીઓ ભારતમાં ક્યાં નથી પ્રવેશ્યા। ऐसा उन्होंने भी कहा शिक्षक ने कि ऐसे तो अगर देखा जाए तो दीव जो है वहाँ से भी बहुत सारे जो विदेशी हैं वो भारत में प्रवेश करते हैं। તળાજા પાસેનું ભવનાથ मंदिर, और तड़ाजा के पास जो भवनाथ मंदिर है वहाँ पर भी आज महाराज जल पर उदय जो જોઈને, और इसी तरह से वहाँ पर भी क्या करते हैं सब आज महाराज और यही महाराज वहाँ पर वहाँ पर दर्शन देते हैं। કવિ કાંતનું એ કાવ્ય ભવનાથના સાગર કિનારે રચાયેલું। जो ये जो काव्य है कवि कांत के द्वारा लिखा हुआ भवनाथ मंदिर के सागर किनारे, समुद्र किनारे पर लिखा गया था। નજીકના મણાર અલંગમાં વહાણ તોડવાનું વિશ્વવિખ્યાત કેન્દ્ર છે। और नज़दीक में ही वहाँ पर पास में ही मणाल अलंग ये जगह है और वहाँ पर जो वहाण था वो शिप जो था उसको तोड़ने का जो विख विख्यात विश्वविख्यात जो बहुत फेमस जो जगह है वो वहाँ पर है। પ્રાચીન કાળમાં ધોલેરા લોથલ સુધી વહાણવટું ચાલતું। प्राचीन समय में, पहले के समय में धोलेरा और लोथल तक जो है वो जो है जहाज की व्यवस्था और पानी के द्वारा आना जाना વહાણવટું ચાલતું अर्थात बंदरगाह की तरह काम होता था। લોથલ અને તિથલ કશો સંબંધ ખરો? વરુણે પૂછ્યું। तो वरुण नाम के एक स्टूडेंट ने अपने शिक्षक से पूछा कि लोथल और तीथल में क्या संबंध है?
तब शिक्षक ने कहा कि समुद्र સંબંધ સમુદ્રના એક હજાર છસો છાસઠ કિલોમીટર संबंध जो है समुद्र से एक हज़ार छः सौ छाछठ किलोमीटर लंबे किनारे का है। इतना दूर है लोथल और तीथल के बीच डिस्टेंस। પણ જો આપણે તીથલ જઈશું તો દાંડીના દર્શન પણ કરીશું। लेकिन अगर हम तीथल घूमने के लिए गए तो हम दांडी के भी दर्शन करेंगे। સમુદ્ર ઉદાર હૈયે માનવ જાતિને મીઠું પૂરું પાડે છે। समुद्र जो है उदार हृदय से, उदार હૈયે मतलब उदार हृदय से मानव जाति को क्या कहता है, नमक प्रदान करता है। મીઠું अर्थात नमक, नमक जो है की कमी को पूरा करता है। અંગ્રેજોએ એના પર વેરો નાખ્યો। अंग्रेजों ने उस पर कर लगाया था। ગાંધીજીએ એક મુઠ્ઠી મીઠું લઈને સત્યાગ્રહ કર્યો और गांधी जी ने एक मुट्ठी नमक लेकर सत्याग्रह की शुरुआत की थी। વેરો નાખવાની નાખવાનો કાયદાનો પડકાર્યો और इसी तरह उन्होंने कर टैक्स को वसूल करने के लिए विरोध किया था। આખો દેશ બેઠો થયો और इस तरह से पूरा देश बैठ गया था। ભારત પર દરિયાના ઉપકાર કંઈ ઓછા નથી और भारत के ऊपर उसके समुद्र का जो उपकार हैं वो कोई कम नहीं है। बहुत सारे उपकार हैं भारत के उसके समुद्र पर। સર આપણે દીવથી દાંડી સુધી નૌકાનો પ્રવાસ કરીએ तो सर क्या हम दीव से दांडी तक क्या हम नाव में बैठकर प्रवास करें તો કેવી મજા આવે तो कैसी मज़ा आएगी। કહે છે કે પહેલાં લોકો સોમનાથથી સીધા ખંભાત જતા। कहा जाता है कि पहले के लोग सोमनाथ जाते थे और वहाँ से खंभात जाते थे। મોટા થાવ પછી જજો, ऐसा शिक्षक ने कहा कि बड़े हो जाओ फिर जाना। આપણે પહેલાં જાણવું જોઈએ કે કઈ મોસમમાં ક્યાંથી ક્યાં જવાય। हमें पहले ये जानना होगा कि कौन सी ऋतु में कौन सी सीज़न में हमें कहाँ और कब जाना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, कहाँ से कहाँ तक। માંડવી અને માધવપુરના દરિયા કિનારાને રેતીના વિશાળ પટ છે। मांडवी और मांडवी और माधोपुर के जो समुद्री किनारे हैं वहाँ पर रेत का विशाल किनारा है, रेत का विशाल किनारा है। તો દીવ અને સોમનાથ પાસે કિનારાથી જ ઊંડાણ શરૂ થઈ જાય છે। और दीव और सोमनाथ के पास जो किनारा है वहीं से गहराई पानी की शुरू हो जाती है। દરેક બંદરના કાંઠાના જળનો નોખો રંગ અને નોખું વ્યક્તિત્વ હોય છે। हर एक बंदरगाह जो होता है वहाँ बंदरगाह जो होता है पोर्ट होता है जो उसके किनारे का जो पानी है उसका अलग रंग होता है और अलग व्यक्तित्व अलग पर्सनालिटी होती है। ગુજરાતીઓ દરિયા ખેડુ ગણાય છે। ગુજરાતીઓ जो है जो सारे गुजराती हैं वो दरिया को।
पार करने वाले गिने जाते हैं। કેમ કે તે દરિયાને ઓળખે છે, क्योंकि वो दरिया को पहचानते हैं। પૂજે છે अर्थात पूजा करते हैं। ઝૂલેલાલના ગીત તમે સાંભળ્યા હશે। तो उन्होंने तो आप लोग ने झूलेलाल के गीत को सुना होगा। સિંધીઓ ગાય છે। सिंधी जो सिंधी जाति के जो लोग रहते हैं, वो झूलेलाल उनके देवता माने जाते हैं और वो उनकी पूजा करते हैं। ઝૂલેલાલે હિન્દુ મુસ્લિમને और झूलेलाल ने हिंदू और मुस्लिम को झूलेलाल ने हिंदू और मुस्लिम को एक માન્યા છે और झूलेलाल ने हिंदू और मुस्लिम को एक ही माना है। એ વરુણ દેવનો અવતાર ગણાય છે और झूलेलाल को वरुण देव का अवतार भी माना जाता है। તો તો હું મારું નામ દરિયાલાલ રાખી શકું। वरुण ने कहा टीचर से कि तब तो मैं अपना नाम दरियालाल रख सकता हूँ। વરુણો વરુણે કહ્યું। ત્યાં સિંધુ સાહેબની રજા લઈને ગાવા લાગ્યો और सिंधु शिक्षक की आज्ञा मानकर गाने लगा। क्या गाने लगा? ओ लाल मेरी पत रखियो भला झूले लालण, अर्थात ओ लाल मेरी पत रखियो भला झूले लाल, ऐसा वो गाना गाने लगा। આખો વર્ગ તાળીઓ સાથે જોડાયો और जब वो गाना गाने लगा तो पूरी क्लास जो है तालियों के साथ उसके साथ गाना गाने लगी। मैं आशा करती हूँ कि ये चैप्टर सबको समझ में आया होगा और पूरी तरह से उसे समझने का प्रयास करोगे और उसे अच्छे से समझोगे। Thank you, thank you all of you.